शरीर और आत्वा अपने भगवान को ढूंडते हैं भगवान के पास चल जाते हैं इससे ये सिद्ध होता है कि आत्मा और शरीर दोनों अलग लग है इससे इलाज करने वाले भी दोनों अलग अलग है इसलिए आपने अगर आत्मा में संतुष्टी और शांती प्राप्त कर ली तो शरीर हमेशा सुखी आपको बना के रखिए गए इसलिए किसी की आत्मा मत दुखाईए और ना ही अपनी आत्मा पर कोई बोज रखिए दमशकार प्रेसातियों मैं हुस्तुरेश श्रबाली और आप देख रहे हैं तेन दिसंबर शनिवार मोक्षदा एकादरशी आज का राशिपल आज हर अत्र राशिपर मोक्षदा एकादरशी पर मैं विशेश उपाय बताउंगा जिस से आपका और आपके फितरों का मोक्ष हो सकता है उसके रास्ते प्रबल हो सकते हैं और आपके ऑपर अगर कोई भी बोज है कोई भी गलत कर्म करने का पाप करने का तो वह भी दुल सकता है पिरे साथियों आगे बढ़ने से पहले एक important बात अगर आप उससे बढ़ सली मिलना चाहते हैं तो मैं 4 दिसंबर को गुडगाओं में हूँ, 7 और 21 दिसंबर को जोदपूर, 11 दिसंबर दिली, 12 दिसंबर को लोधियाना और चंडिकड रहूँगा, 16 दिसंबर उदैपूर, 17 17 दिसंबर नागपूर और 18 दिसंबर को पूने में रहूँगा, 23 दिसंबर को मुंबई, 24, 25, 26 दिसंबर को पनजी गोवा में रहूँगा, 13, 14, 15 जनवरी को में सिंगापूर में, 28, 29 जनवरी काटमांडू और 3, 4, 5 परवरी को दुबई में रहूँगा, आप चाहें तो य पूजा से जूड़ी हुई इन चीजों का तूटना शुब या अशुब कारिकरम कालत में एस्ट्रोग्यान में बात करेंगे महा भागी योग वो भी फिमेल के लिए इस्तिरियों के लिए लेकिन शुरुबात गुरु मंत्र में घर परिवार में सौभा गिलाने पित्रों को मोक्ष प्राप्ति हो जाए इसके लिए आज के दिन वरत के साथ भगवान विष्टु जी की पूजा करें खीर में तुलसी के पत्रे डाल कर भोग लगाएं शाम को तुलसी जी के सामने गाय के गी का दीपक प्रजुरित करें और ग्यारा परिक्रमा करें इससे घर में परिजनों के बीच प्रेम रहेगा आपके उपर अगर कोई पाप है या कोई भी ऐसा दोश है वह शमन होता है और पित्रों को मोक्ष मिलता है आईए प्रेसाती और चंद सेकिन आप लोगों लूगा आज की खुंड़ी और आज के पंचांग को लेकर देखिए आज पूरे दिन एकादशे रहेगी और आज पूरे दिन रेवती नक्षत रहेगा ग्रहों से बनने वाले कल की तरह वाशीयोग, आनदादी, सुनफा और गजकेसरयोग का एज़िटी साथ मिलेगा अगर आपकी राशी मितुन करने अदरू और मीन है तो हंसीयोग, मेशकर, तुला, मकर राशी है तो शर्ष्योग के लाब मिलेगा आज चतरमा पुरे दिन मीन राशी पर रहेंगे और आज के दिन, अगर आप किसी शुब या मांगली कारियों के लिए शुब समय की तलाश में तो दो बार मिलेगे दो फैर सबा बारा से डेड़ बज़े तक अभी जीत बारत है और दो फैर को डाइस से साड़े तीन बज़े तक लाप और हमरित का चौकरिया है कोशिश करिएगा सुबह 9 से सुबह 10 बज़े तक रहुकाल के समय शुब और मांगली कारियों ना किये जाएं आई राश्यपल की शुरुबात मेच राश्य से करते हैं नए संबंथ, नए संपर्क बनेगे जिन लोगों के साथ आपके संपर्क तूट गए हैं उन्हें हैलो हाई नमशकार जैसे ग्रिश्णा करिए संबंध वापस बनाईए वीकेंड पर बिजनस में किसी काम को टालने की परवर्टी आपके बंते काम में रुकावट ला सकती इसलिए आप एंजॉय जरू करिए लेकिन पहले अपने काम पूरे करिए तुरंत कोशिश करने शुरू करिए आए बढ़ने के साथ साथ खर्च भी कम करने की योग हैं इसलिए अभी से अपना बजट बना कर चलिए वर्ट प्लेस पर आलस्य और कुछ ऐसा जो मौजबस्ती में समय व्यर्थ कर सकता है उस पर आपको ध्यान नहीं देना चाहिए आलस्य से बढ़कर हमारा घातक और कोई दुश्वन नहीं हो सकता है आपकी मन की कोई इच्छा आज आपकी पूरी हो सकती है आप दोनों के प्रेम यानि लव पार्टर और लाइफ पार्टर के बीच कोई और विगरें डालने कोशिश करेगा ऐसे लोगों से बचिए चिंता कोई बढ़ाने की कोशिश करेगा आँख खोल कर काम करिए ताकि आप चिंतन कर सकें शादी शुदा लोगों को आज तराव से मुक्ती कहीं ट्रेवल करने से वीकेंड को एजोई करने से मिलेगी स्टूडेंट आर्टिस और प्लेयर्स आपके परिणाम आज विपरीत हो सकते हैं आप ही अपने दिन को खराब करने वाले इंसान बनेगी इस पर ध्यान देना होगा आज मोक्षदा एकादशी के पावन असर पर अपने बीतर साकारत मंग उड़ जा बढ़ाने के लिए बागवान दामोदर को ग्यारा पीले पोश्प अर्पित करें और बागवान विश्टू जी के गोविंद और माधव स्वरूप का इस्परान करें बात करतें बरशब राशी की चोटी हो या बड़ी हो भाई हो या बहन अपने हो या कजिन उनके साथ बांडिंग मजबूत करें क्योंकि मज़ा तो वाकव में अपनों के ही साथ आता है बिजन्स वे ग्रोथ लाने के लिए काम में नया पन लाने की जरूत है कामकाच को लेकर कोई नस्दी की यात्रा हो सकती है जो की आपके लिए बिजनस विद प्लैजर लेकर आएगे वीकेंड पर टैक्स, लोन और फाइनेशल इश्यूस को उलजने से बचाईए और सुल जाने की कोशिश करें उसे कम्प्लीट करके ही अपने वीकेंड को एंजोई करें गज केसरी, वाशी और सुनफा योग के बने से जॉब करनेवा लोगों के काम में आज तब्दिली आएगी कुछ अच्छा और नया चैलेंज बिल सकता है आप किसी नीजी काम में ज्यादा वैस रहेंगे और शादी शुदा लोगों को अपने संतान के साथ वक्त बिताना बहुत अच्छा लगेगा वीकेंड पर स्टूडेंट आर्टिस और प्लियर्स एंजोई के साथ अपना काम भी बहुभी अंजाम पतक पहुँचाएंगे मोक्षदा एकादशी पर वरशब राशी वाले लोगों को किसी भी काम में लाब नहीं मिल रहा है उसे सुनिश्चित करने के लिए गर्मे लोबान से धूब करें और ओम रेशी केशाय नमहा तथा ओम स्रीधराय नमहा मंतर की एक-एक माला जाब करिए मितुन राशी आपकी जॉब में बद्राव और तब्दिली आएगी और शुबता लेकर आएगी इसमें आपको लाब बिलेगा आपकी क्या जॉब है आपके इस काम से अपने दिन को गुजारते हैं उस पे थोड़ा सा परफेक्शन लाइए एड़टीजमेंट सोचल मीडिया पर मार्केटिंग करने मां लोग सेल्स पर्चेस और ऐसे काम जो एप डेवलोपर, वेब डेवलोपर या फिर आईटी प्रोफेशनल से जुड़े वोग हैं जॉब करते हैं विजनस उनके लिए अच्छा थी नहीं पब्लिक रिलेशन को और बहतर करिए वेब साहिब में नए सोर्सेस ऑफ इंकम जेनरेट होगें ओफेश पे ज़्यादा काम और कुछ मैस हो जाने की चीज़ें की वज़े से आपको ओवर टाइम भी करना पड़ सकता और वीकेंड की प्लानिंग धराशा ही हो सकती है इसलिए और्गिनाइस तरीके से जलिए कोई शुब समाचार आपके परिवार को खुश कर सकता है आप अपने बीतर साकारत पे उड़ जाल आने के लिए किसी मदद करिए लव पार्टर और लाइप पार्टर को प्रेम रोवांच रोवांस अच्छी खरीदारी करने का बौका बलेगा और खुश्टोंबा वातारों आप बनाएंगे आज आप नेचर के बड़े करीब जाने की कोशिश करेंगे सुनफा गचकेसर योग के बनने से जनरल हो या कॉंपेटेटर एक्जाम के तारीक अबर इस्टूडेंट के लिए आज सफलता का स्वाच चकने के दिन है आज गुटनों का दर्द वापस लोट सकता है अपना इलाज एक्सरसाइस योग प्रनायम से करिए अच्छी सेहत के लिए फल और जिंदगी जीने के लिए साफ मन का उना जरूरी है मोक्षद आयकादशी पर अपने बिजनस और जॉब में सफलता करिए बगवान दामदर को नीले रंग के पांच पुश पर चड़ाएं और बगवान विश्णों के पद मनाभ तदा केशर सोरूग का इस्परन करिए करकराशी समाज परिवार गली महले सोशल लाइफ ये सोशल मीडिया पर आज आप एक्टिव रहेंगे कुछ अच्छा करके आप लोगों का दिल जीश सकते हैं वाशी सुनफर गचकेसरियों के बने से जॉब और वेजनस में कोई काम नहीं रोकेगा डिले जरू हो सकते हैं काम के सिलसरे में आपको कोई समस्या जॉब में डालने की कोशिश करेंगे ऐसे लोगों को भैचानिये और दूर करिए गर परिवार के परती अपना दायत्व निभाना ज़रूरी है लव पार्टर और लाइप पार्टर बीच इमोश्टल आपके रिष्टे और बहतर होंगे जो लोग आपको दिल से चाते हैं उनको दिमाग से जवाब न दे बुरी आदतों तता नकारतों परवर्टी के लोगों से तुरंत दूरी बना लेजी स्टूडेंट आर्टिस और प्लेयर्स दीरस दैरी और सहिम से आप आगे बढ़ेंगे सब्र और सहिंट शिल्ता कोई कमजोरी नहीं होती है ये तो अंद्रूनी ताकत है जो केवल आपको मजबूत बनाती है स्वस्त रहने के लिए बाते हमने बहुत की है आज प्रैक्टिकल हो जाएं तभी लाब बिलेगा प्रिसातियों आज मोक्षदा एकादशी पर स्वभागी के प्राप्ति के लिए बागवान दामोदर को दो हल्दी की गांट चड़ाएं और ओम केशवायन महां तता ओम स्रिधरायन महां एक एक माला जाब करिए आपका कल्यान ही कल्यान होगा आई ये बात करता हैं सिंग राशी की शादी शुदा है तो सरसुराल वर्रा अपने परिवार से मेल जोल बढ़ाईए अगर किसी ने गलती किये बाफ करतीजे खुद ने गलती किये बाफ ही मांग लीजे दिल का बोच हलका कर लीजे बिजनस परसंस अपने बिजनस को बढ़ाने नए लोगों से जुडने की कोशिश करिए और अपने एंप्लोई से गुरूप डिसकुशन करिए आपको सक्सेस के राज मिलेंगे कोशिश आखिरी सांस तक करने चाहिए या तो लक्ष मिलेगा नहीं तो अनुभव मिलेगा दिन अच्छा है बहुत अच्छा करने के लिए आज आपको कोई त्यार करना पड़ेगा परिवार के लोगों के साथ वक्त रहते हैं वक्त बिताना अच्छा रहेगा अनावच्छे खर्चे बहस का करन बनेगी घर का बजट बिगड सकता है कॉस्ट कटिंग करने की ज़रूरत है वर्प्लेस पर कुछ देकतों के लिए आज आप किसी भी व्यक्ति पर भरोसा मत करिए सर्फ अपने दिल की सुनिए काम के सिलसले में आज कोई सीख देने बारे दिन है यंग एंटर्पिनियोर, फिलेंट्रोपिस और स्टार्ट अप करने वाए लोगों के लिए करियर को लेकर आज बहुत अच्छा दिन है पारिवारी जीवन में अनुभव और बड़े बुज़र्गों सला आपके लिए मारदर्शन का काम करेंगे स्टुडेंट आर्टिस और प्लेयर्स को अपने अपने फिल्ड में कोई मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है इसे टाइम वेश तो बिलकुल नहीं करें हाई बलड पिशर और हार्ट के मरीज के लिए देना अच्छा नहीं है खयाल रखना पड़ेगा आज बोक्षदा एकादशी पर सभी प्रकार के सुख और अपने परिवार के सुरक्षा के लिए बगवान दावोदर को लाल चंदन अर्पित करना बगवान विश्चुची के वामन और नारायन स्वरू का इस्वरंड करें बात करते हैं गन्य राशी की शादी शुदा है तो लाइफ पार्टनर वड़ना लव पार्टनर वो भी नहीं है तो दोस्त या ऐसा कोई भी इंसान जिसके साथ वक्त गुजारना आपको अच्छा लगता है बॉंडिंग और बजबूत करें चोटी चोटी बातों पर इरश्या और जगडे फसाद मत करें बिजनस में कुछ दिकत हैं और परिशाने जरू हैगी यानि डाइन टेबल को ऑफिस टेबल ना बनाएं वाशी गजकेसरी और सुनफा योग के बनने से ऑफिस में कंपनी द्वारा आपके कोई महत्तुपन और अथरेटी बिल सकती है और उच्छा दिकारियों के मदद से आप कोई प्रोजेक्ट भी पूरा कर लेंगे आपके बॉस भी आपके तारिफ करेंगे शादी शुदा लोगों का ग्रह से जीरून अच्छा रहेगा आप अपने जिम्मेदारियों को समझेंगे रिष्टे को बढ़िया बनाने का प्रियास भी करेंगे विकेंड पर आज अपने परिवार के साथ दोस्तों के साथ कही गुमने फिरने का प्लैन बन सकता है गर में शादी बिया या शुब और मांगली कारियों के लिए रूप रेका बन सकती है स्टुडेंट आर्टिस और प्लेयर्स आपके आसपास ही सफलता गराज है दूर मज जाईए परिडाम आपके आसपास है बहुत अच्छे है स्वास्तिय को लेकर आज कोई समस्या नहीं है लेकिन ट्रेवल में थोड़ा ध्यान ज्याद रखना पड़ेगा आज मोक्षता एकादशी के पावनवसर पर सुखी बैरेड लाइफ और परिवार में शांती के लिए भगवान दामोदर को अभीर चड़ाएं और ओम त्रीवीकर अमाय नमहा और ओम मधू सुदनाय नमहा एक एक बाला चाप करिए प्रेसातियों आएए छे राशिवाद माहितोलोजी स्फिशन बात करते हैं पूजा से जूड़ी हुई कौन सी चीज़ें तूट जाती है वो शुब है या अशुब है इस पर बात करते हैं शंक को अत्यंत पवित्र माना जाता है शंक का तूटना अशुब नहीं बलकि शुब होता है ऐसा इसलिए क्योंकि शंक साकारत मक्ता का संचार करता है और ऐसे में अगर ये तूट जाए तो इसका अर्थ होता है कि कोई बुरी बला या होने वाले अशुब गटना टल गई अगर दीपक तूट जाए तो इसे भी अशुब बाना जाता है लेकिन शासर गनुसार दीपक का तूटना मात्र इस बात के तरह इशारा करता है कि आपकी पूजा में किसी प्रकार की कोई कमी या तूटी है ऐसे में आपको भायबीत होने के अवशकता नहीं है बस अपनी पूजा के तरीके में सुधार करके और शुदता लाने की जरूत है गन्टी का तूटना या दर्शाता है कि आप तनाव ग्रस्त है और नकारत उर्जा आपके आसपास बहुत जादा है वहीं यंत्र या कोई यंत्र माला रुदराक्ष अगर तूट जाए तो इस बात का वर्णन करता है कि आपने जिस भी मनो कामना है तो इस यंत्र को घर या पूजास्थान में स्थापित किया है वह कामना अनुचित है यानि सही नहीं है तो आप उससे परिवर्थित करिए ऐसी बहुत मेहतलोजी की चीज़े हम रोज बताते है बात करता है तुला राशी की आपके दुश्पन कौन है ग्यात और अग्यात से पैचानिये और अपना और अपनों का सुरक्षा चकर बनाईये बिजनस पे किसी नए प्रोजेक्ट की शुरुबात कर रहे है नए लोगों से मिटिंग करनी है कोई फैसला लेना है कोई भी डील करनी है तो आप दोफेर में सबाबारा से डेड़ या दोफेर ढ़ाई से साड़े तीन बज़े के बीच में ये काम करिए वर्क प्लेस पर काम थोड़ा धीबी कतिस चलेगा हर काम में डेडलाइन ताइक की और आपने थोड़ी स्मार्टनेस दिखाई तो आप देखेंगे आज अच्छा दिन रहेगा थोड़ा चैल्डिस टेंस यानि बच्पना आपके अंदर रहेगा कोई wrong decision आप लेने बाले हैं लव पार्टन लाइफ पार्टन के साथ दिल की बात शरूर शेर करिए रोमांच और रोमांस के साथ शॉपिंग बढ़ेगी जिन बातों के बज़े से आपको नाराज की महसूस हो रही है उनकी और ध्यान देने की कोशिश करिए ताकि बदलाव करके उसे ठीक किया जा सके आप से उम्र में छोटे या युवा को लव प्रभूसल प्राप्त हो सकते हैं स्टूडेंट आर्टिस और प्लेर्स की परफॉर्मेंस ट्रैक पर आएगी और फ्रेंट्स से पुराना जगड़ा दोस्ती में तबदील हो सकते हैं थोड़ी शारीरी कबजोरी को दूर करने के लिए आज जो डॉक्टर आपको खानपान की सला दे सकते हैं नीन की सला देते हैं उसका अनुसरन करिए मोक्षदा एकादेशी पर अच्छे स्वास्थे के लिए बगवान परिसातियों अच्छे स्वास्थे के लिए भगवान दामदर को हरे मूं चड़ाएं और बगवान विश्टू जी के गोविंद और माधरसुरू का इस्परन करिए बात करते हैं वरेष्टिक राशे की वर्प्लेस पर काम का बोज न होने के बाद भी तनाव महसूस हो सकता है काम में बदलाब न होने से चिंता बढ़ेगी यंग एंटर्परियोर को करियर से कुछ गंभीरता मिलने बाली है यानि अब आप किसी पर भी भरोसा मत करिए हर काम को अपने देख रेक में करने की कुशिश करिए मेरिट परसंस के रोमांच और रोमांस बढ़ने के साथ साथ शॉपिंग का योग बन रहा है सेहत के मामले में आज आप लकी है योग प्रणायम एक्सेसाइसे दिन की शुरुबात करें जो लोग डाइबिटिक है हार्ट के बरीजे उनको लापरवाही नहीं करने चाहिए मोक्षदा एकादिशी पर प्यार और परिवार पे प्रेम पाने के लिए बागवान दामोदर को रॉली और अक्षद का तिलक लगाए और ओम पद मना भायने महा और बाद में ओम रिशी के शायने महा ग्यारा ग्यारा बार हो लेकि जाब जरू करना चाहिए आईए बात करते है धरूर आशी की परिवार की सुख और सुविधाओं पर ध्यान दीजिए दिल बड़ा करिए और अपने से चोटों के तरफ तरफ पर ध्यान दीजिए उनको आपके जरूत है गवर्मेंट के तरफ से अगर आपको कोई तकलिवा रही है तो आज अधिकारों से मिलना शुब रहेगा बिजनस में पैसा फस्ता नुकसान और दोखा हो सकता है वेर्थ के बाद विवास से बचिए खुद पर वरोसा रखिए हर काम को अपने देख रेख में करिए किसी भी प्रकार की दुविधा के इस्तिती में अनुभवी वेक्ति के साला लेना या दीरज रखना जरूरी है युवा लोग अपने लक्षे के परती लापरवाही न बढ़ते हैं नौकरी में आपके पकर थोड़ी डिली है आपके लिए थोड़ा सा ध्यान रखने का दिन है आप किसी को बुरी तरह निराश करने वाले किसी आत्मा को ठेस पहुचाने वाले इसे बचे आलस से और लापरवाही पे रहने से आपके खर्चों में बढ़ोतरी होगी परिवार के जिम्मेदारें नहीं समझेंगे तो आपको इतकलिप है हर व्यक्ति के लिए संसार में सबसे महतुपून अगर कुछ है बहुत सारी चीजों में से तो उसमें से एक परिवार है जो सायद सबसे महतुपून है स्टुडेंट आर्टिस और प्लेट्स अपने अपने फिल्ड में कुछ नया पन लाइए स्मार्ट प्ले, स्मार्ट स्टुडी करिए आपका टाइम बहुत बचेगा जो फैशन, पैशन, होबीज भी लगा सकते हैं मोक्षदा एकादेशी पर परिवार के समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए बागवान दामुदर को दही चीनी का भोग लगाए और भगवान विष्टुची के केसब तता स्रीधर स्टुरूप का इस्परन करिए मगर आशी की बात करते हैं दोस्त, यार और रिशिदार के साथ आपको मदद बढ़ानी चाहिए अगर उनको जरूत है तो दीजिए आपकी जरूत है तो आप उनसे मदद लीजिए लेकिन बांडिंग मजबूत करिए प्रेम दिखाईए बिजनस में पिछले कुछ समय से चले आ रहे है उतार चड़ाव में ठराव आएगा इंकम इस्ति रहेगी लेकिन खर्चों में बड़ोतरी उनने से कुछ चिंता और तकलिफ हैं लखी रहे हैं जो है चिंता की वो आपके मात्य पर नज़र आएगी इंवेस्ट्मेंट करना आने वाले दिरों में आज उस पर विचार करिए शुब और मांगली करिए आने वाले दिरों में कोई खर्चा है परिवार के साथ बैठ कर क्वालिटी टाइम स्पेंड करने कोशिश करिए उसमें सुधार लाने के लिए आज आपको कोई त्याग करना पड़ेगा नौकरी पेशा लोगों को आज आनन्द मिलने वाला है सुनफा घचकेसरियों के बने से फाइनेशली कोई काम नहीं रुकेगा कहीं कहीं से पैसा आजाएगा सुकून देते हुए काम आगे बढ़ेगा आप लगातार कोशिश करिए काम को छोड़ कर कहीं टाइम वेस्ट मत करिए लव पार्टन और लाइफ पार्टन साथ रोवांच और रोवांस बढ़ने वाला है स्टुडेंट आर्टिस और प्लेट्स के लिए ये एक उन्निती दायक समय है यानि अपने दिल की सुनिये और आगे बढ़ी मोक्षद आएक आदरशी पर अपना पराकरब बढ़ाने के लिए भगवान दामोदर को दो तुलसी पत्र चड़ाए और ओम माधवाय नमहा और बाद बे ओम नारानाय नमहा मंतर की एक एक माला जाब करिए कुम राजी अपने नैटिक मुलिये जिब्धारी और कर्तवयों के निभा कर आज आप आशिरवात लूट लेंगे बेजर्स पर दिन सामानी है लेकिन अच्छा आप बना सकते हैं गवर्मेंट कॉंट्रेक्टर और कंस्रक्शन प्रॉपर्टीज बिल्डिंग मेट्रेल से जुड़े लोग फूड और बेवरिजेज होटेल रेस्टरंट से जुड़े लोग टूर और ट्रेवल से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन शांदार है आप अपनी कमियों को पहचान कर उसे तुरंत दूर करिए आप कहीं कोई फॉर्म बढ़ रहे हैं कोई योजना के लिए आगे बढ़ रहे हैं तो टेक्निकल मिस्टेक हो सकती एलट रही है नौकरी आपकी चिंता बढ़ने का काम करें कोई भी ऐसा काम आपने करें जिससे आपकी चिंता और बढ़ जाए विकेंड पर आपका काम आपको सफलता दे इसके लिए परिवार के साथ खोश्या बाढ़ आठिये अच्छा बोजर और अच्छी नीद आपको आगे रखेगा आप जितना अपना रिलेशन्शिप और उसमें महतो समझोगे लव पार्टर और लाइप पार्टर भी आपको उतना ही प्यार देंगे स्टुडेंट आर्टिस और प्लेयर्स आज शारेरिक और बांसी ग्रूप से थोड़ा धकान बोरियत महसूस करेंगे और कहीं ने कहीं कोई दिल दुखाने वाली बात आपके साथ करेंगे जिससे आप चिंता हम पढ़ जाएंगे ऐसे लोगों से तुरंत दूरी बनाईए आज मोक्षदा एकादशी के पावनवसर पर दन की प्राप्ति घर में सुक्षांती समरती के लिए बगवान दामोदर को कमल गट्टे अर्पिट करें और उनके मदू सुदन स्वरूप का इस्पराण करिए आई बात करते हैं मीन राशी की मन चंचल है इसे तोड़ा सा समझाईए कहीं गलत रास्ते पर जाएगा आज उसे बचाईए बिजनस पर दिन अच्छा है लेकिन बहुत अच्छा आपको बनाना है कॉर्परेट बिजनस मीटिंग हो ये जनरल मीटिंग हो नए लोगों के साथ जूड़ने और लोगों में नए उसा भरने के लिए आज आपका दिन शुब है अपने जिम्मेदारी और अपने काम को कैसे करना इसकी आपको समझ होनी जरूरी अपने काम के साथ साथ स्रे और पैसो को भी उत्रा ही महत्व देना होगा जितना आप अपने जिम्मेदारें को देते हैं काम के सिलसले में कुछ मुश्किले आएगी लेकिन उसका सामना आपको करना पड़ेगा और विरोधियों से साथबदान रहना होगा मुश्किले हमेशा बेहतरीन लोगों के हिस्से माती है क्योंकि वो लोग ही उसे बेहतरीन तरीके सांजाम देनी के ताकत रखते है पहले कि कोई प्रेम संबंद में या पहले से किसी रिष्टा खराबता नागारत बे उर जाती वह दूर होकर वापस आपके साथ जीवन जीने के लिए आ जाएंगे स्टूडेंट आर्टिस और प्लेट्स के लिए ये एक सामाने दिन है अपनी गलतियों को पैचानी वरना पश्टाव होगा बोक्षदा एकादशी के पावनासर पर सुख सुविधाओं के लिए भगवान दामोदर को सिंदूर चड़ाएं और ओम गोविदायन महा और बाद में ओम वामनायन महा 11-11 बार जाब जरू करिए पेरे प्रेसातियों आईए अब कारिकरम गांत में आज के अश्रोग्यान में बात करते हैं महा बाग्ये योग वो भी इस्तरियों के लिए हमारी सभी महिलाएं, बहने, माताएं अपनी अपनी कुंडली खोल कर चेक करिए क्या ये योग आपकी कुंडली में है प्रेसातियों ये योग कैसे गटित होता है इसे समझे जिए यदि किसी भी इस्तरिका जन्म सूर्य अस्त से सूर्य उदैत को हो, यानि रात को हो सम लग्ड हो, यानि वरशब, कर्क, कन्या, वरिष्टिक, मकर और मीन आपके लग्ड होना चाहिए सम राशी में ही, यानि इनी राशी में चंद्रमा और सूरी बिस्तित हो, तो महा भागी योग बनता है इसमें जर्म लेने वाले इंसां, चाहिए वो जुगी जॉपने में क्यों नहों हो, वो महल खड़े कर देता है विश्व विख्यात बनते हैं, भागिशाली बनते हैं, धनवान और एश्चरिवान बनते हैं मैंने ऐसे से लोगों को देखा है, जिसमें अपने पती के लिए उन्होंने पत्री ने मंगल सूतर तक बेज़ दिया वही इस्तरी ने अपना खुद का मोर्चा संभाला, छोटे छोटे काम करके घर परिवार के और कहां से कहां पहुँच गये, ये आप भी कर सकते हैं इसलिए आप अपने कुंडली को चेक करिए, क्या ये योग आपकी कुंडली मनता है मेरे परिसातियों स्वस्त रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए आप उसे परसले मिल भी सकते हैं या टेलिफॉनिक और वीडियो कॉंफरेंसे अपन्मेंट के द्वारा जुड़ भी सकते हैं देगे नबर पे संपर करके पूरी जानकारे आपको मिल जाएगी आज के लिए तरह ही प्यार भरनमशकार और बहुत बहुत आशरवाद